हेलो मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 3.18। क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, कह रहे हैं कि what are the various factors due to which the ionization enthalpy of the main group elements tends to decrease down a group. कि वो फैक्टर्स क्या हैं जिनसे आयनाइजेशन एंथैल्पी जो होती है मेन ग्रुप एलिमेंट की ग्रुप में डिक्रीज करती जाती है। ठीक है, चलिए सॉल्व करते हैं इसे हम लोग। चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो पहला लिखा हुआ है किस वजह से आयनाइजेशन एंथैल्पी ग्रुप में डिक्रीज होती है, साइज ऑफ एटम, यानी एटम का साइज। तो पहले तो हम समझते हैं कि आयनाइजेशन एंथैल्पी क्या चीज़ है। तो अगर हम डिस्कस करें कि एटम क्या है, तो एटम के बारे में हम लोग सब जानते हैं कि बीच में क्या होता है, न्यूक्लियस, इस तरीके से नहीं होता है, और बाहर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन मूव करते रहते हैं, राइट। मान लीजिए ये इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है और अभी आपको इससे क्या करना है, इसको निकालना है। इस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो एनर्जी लगेगी उसे हम लोग कहने वाले हैं आयनाइजेशन एंथैल्पी या आयनाइजेशन पोटेंशियल। अब एक बात देखिए, ध्यान रखिए यहाँ पर कि ये जो इलेक्ट्रॉन हम लोग निकालते हैं, यहाँ पर एक डेफिनेशन में एक टर्म आता है आइसोलेटेड गैसियस एटम, यानी आइसोलेटेड गैसियस एटम होना चाहिए जिससे हमें इलेक्ट्रॉन निकालना है, वो भी उसके ग्राउंड स्टेट में होना चाहिए। क्योंकि एटम्स के बारे में अगर हम लोग कंसिडर कर रहे हैं तो यहाँ पे आइसोलेटेड का मतलब होता है कि प्रेशर बहुत ही कम कर दिया गया है, और ग्राउंड स्टेट का मतलब होता है कि इलेक्ट्रॉन जब ग्राउंड स्टेट में होगा तो हम उसमें से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए हमें कम एनर्जी ज़रूरत पड़ेगी, और उसी के हिसाब से हम सबको कंपेयर कर लेते हैं आपस में। तो डेफिनेशन बनती है कि आइसोलेटेड गैसियस एटम से उसके ग्राउंड स्टेट में से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी उसे आयनाइजेशन पोटेंशियल कहने वाले हैं। ठीक है, अब देखिए बात करते हैं कि आयनाइजेशन पोटेंशियल कैसे घटता है और कैसे बढ़ता है। तो अगर हमको इससे इलेक्ट्रॉन निकालना है और सपोज करिए कि हमारे पास ये कुछ एटम दिए हुए हैं जिसमें एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, इसमें इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, इसमें इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है और इसमें इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है। ठीक है, मान लीजिए इसमें इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, तो बीच में है न्यूक्लियस, बाहर है इलेक्ट्रॉन। न्यूक्लियस पर होता है प्लस, यानी प्रोटॉन होते हैं तो प्लस पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन पर होता है माइनस, तो ये प्लस इलेक्ट्रॉन को अपने ओर खींच रहा होता है। अभी हमें इस इलेक्ट्रॉन को निकालना है, तो प्रोटॉन जितनी करीब होगा इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के, उतना ज़्यादा प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन लगा रहा होगा और इलेक्ट्रॉन को हमें निकालने के लिए उतनी ज़्यादा एनर्जी लगेगी। यानी जब हम ऊपर से नीचे जाएंगे साइज़ हमारा इंक्रीज होता जाएगा एटम का, तो जब साइज़ इंक्रीज होता जाएगा न्यूक्लियस से आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन के बीच का डिस्टेंस बढ़ता जाएगा, जिससे इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज घटता जाएगा उस इलेक्ट्रॉन पर। और ये वो रीज़न है कि इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए हमें कम एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी। यानी अगर हम किसी ग्रुप में डाउन द ग्रुप जाएंगे तो एटम का साइज इंक्रीज होता जाएगा, न्यूक्लियस से आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन की डिस्टेंस बढ़ती जाएगी, न्यूक्लियस का इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन घटता जाएगा और आयनाइजेशन पोटेंशियल भी क्या होता जाएगा, जनरली घटता जाएगा। पहला रीज़न तो ये हो गया। अब लिटरेचर में कैसे लिखते हैं वो देख लेते हैं कि जनरली लिखा हुआ है larger the size of an atom smaller will be the ionization potential. Larger the size of atom होगा, जितना ज़्यादा एटम का बड़ा साइज होगा उसका आयनाइजेशन पोटेंशियल उतना ही कम होगा। रीज़न लिखा हुआ है कि larger the distance of electron from the nucleus, nucleus से इलेक्ट्रॉन का डिस्टेंस जैसे बढ़ता जाएगा, weaker will be the force of attraction, और उसका जो न्यूक्लियस का इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन फोर्स होगा वो घटता जाएगा। Thus lesser will be the amount of energy, और हमें कम एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी उस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए टू रिमूव द इलेक्ट्रॉन। इसीलिए आयनाइजेशन पोटेंशियल क्या होगी, कम होगी डाउन द ग्रुप जाने पर जब साइज एटम का बढ़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट रीजन देखते हैं हम लोग। तो नेक्स्ट रीजन क्या है, शील्डिंग इफेक्ट। तो शील्डिंग इफेक्ट देखिए, इसे समझ लेते हैं हम लोग। अगर हम लोग डाउन द ग्रुप जाएं तो डाउन द ग्रुप जाने पर देखेंगे कि हमके न्यूक्लियस होगा, और न्यूक्लियस जैसे अगर हम लोग नीचे जाएंगे तो पहले हमें क्या मिलेगा, सबसे पहले हमें मिलेगा एक शेल, तो एक शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स होंगे। फिर जब नीचे जाएंगे तो दूसरे शेल में इलेक्ट्रॉन होंगे, हम इलेक्ट्रॉन पूरे पूरे नहीं फिल कर रहे हैं। तीसरे शेल में जाएंगे तो और इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे, चौथे शेल में जाएंगे तो और इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे। यानी जब हम यहाँ, अब हमें इलेक्ट्रॉन निकालना है कहाँ से, यहाँ से निकालना है, तो यहाँ से जब इलेक्ट्रॉन को निकालना है तो ये जो अंदर वाले शेल वाले इलेक्ट्रॉन होंगे वो इस पर क्या डालेंगे, रिपल्शन, इसी को क्या बोलते हैं, शील्डिंग इफेक्ट। यानी डाउन द ग्रुप जैसे जैसे जाते जाएंगे अंदर इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे और बाहर वाले इलेक्ट्रॉन पर क्या डालेंगे, ज़्यादा शील्डिंग इफेक्ट डालेंगे, ज़्यादा शील्डिंग इफेक्ट डालेंगे मतलब इस इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस, न्यूक्लियस को इस इलेक्ट्रॉन को प्रति जो अट्रैक्शन होगा उसको घटा देंगे। देखिए न्यूक्लियस इस इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन डाल रहा होगा, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन इसको चारों तरफ से क्या करेंगे, घेरे होंगे, तो न्यूक्लियस इसके ऊपर अट्रैक्शन क्या हो जाएगा, कम हो, इलेक्ट्रॉन का जाएगा इजीली रिमूव हो जाएगा। तो डाउन द ग्रुप जाने पर इनर शेल में इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाएंगे, जैसे न्यूक्लियस का इस वाले शेल के इलेक्ट्रॉन पर यानी वैलेंस वाले इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन कम हो जाएगा और इलेक्ट्रॉन इजीली रिमूव हो जाएगा, इसलिए आयनाइजेशन पोटेंशियल भी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। तो वही लिखा हुआ है कि on moving down the group number of inner shell of electron increases, inner shell के इलेक्ट्रॉन इंक्रीज हो जाएंगे, इसीलिए शील्डिंग इफेक्ट जो होगा वो इंक्रीज कर जाएगा। Hence valence electron are not, not tightly held by the nucleus, इसलिए जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे वो न्यूक्लियस द्वारा टाइटली हेल्ड नहीं होंगे, न्यूक्लियस उन पर ज़्यादा अट्रैक्शन फोर्स अप्लाई नहीं कर पाएगा और इसीलिए वो इजीली क्या हो जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे। तो यही वो रीज़न है कि आयनाइजेशन एंथैल्पी भी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। होपफुली आपको सोल्यूशन समझ में आया हो। समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।